Hey guys, welcome to AUTOREVIEWS। आप सब लोगों को आज एक बार फिर से मैं स्वागत करता हूँ मेरे एक और एक नए वीडियो पर। दोस्तों आज आप लोग देख सकते हो कि आज हमारे साथ है 2024 Harley Davidson X440 and आज हम लोग इस मोटरसाइकिल का एक फुल डिटेल रिव्यू आपको देने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो बिना समय बर्बाद किए। मेरा नाम अरुण शालदर, आप देख रहे हो AUTOREVIEWS का यूट्यूब चैनल। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको जो चीज़ हर एक वीडियो में बताता हूँ कि अगर आप लोग इस चैनल पर फर्स्ट टाइम आ रहे हो तो मेक श्योर आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन जरूर दबा देना, because subscription is absolutely free. So guys, let's start. So guys, here is a motorcycle. This is a 2024 Harley Davidson X440 and सबसे पहले I will talk about the design of this motorcycle. Design की बात करेंगे यहाँ पे तो डिज़ाइन जो है यहाँ पे आपको एक काफ़ी ज़्यादा रेट्रो टाइप एक डिज़ाइन देखने को मिलता है। एंड उसके साथ यहाँ पे अब क्योंकि ज़माना बदल रहा है इस वजह से यहाँ पे आपको थोड़ा सा एडवांस टेक्नोलॉजी के साथ ये मोटरसाइकिल देखने को मिलेगा। एंड सबसे पहले अगर आप लोग यहाँ पे प्राइसिंग की बात करेंगे तो प्राइस आप देख सकते हो मेरे स्क्रीन के ऊपर एक शोरूम प्राइस मैं दे रहा हूँ। एंड उसके साथ अगर आप लोग ऑन रोड प्राइस की बात करेंगे तो ऑन रोड प्राइस आपके सिटी के हिसाब से वो डिसाइडेड होगा कि आपको कितना ज़्यादा ऑन रोड पड़ने वाला है। Let's start with the headlamps. Headlamps की तरफ देखेंगे तो हेडलैम्प्स यहाँ पे आपको पूरा एक राउंड शेप का हेडलैम्प देखने को मिलता है with day time running lights. Headlamps के ऊपर अगर आप लोग गौर से देखेंगे तो हेडलैम्प्स के ऊपर आपको यहाँ पे इस जगह पे बेसिकली Harley Davidson की एक बैचिंग देखने को मिलेगा। एंड हेडलैम्प्स के अगर आप लोग थ्रो की बात करें तो ये जो हेडलैम्प्स यहाँ पे दिया गया है यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छा खासा एक थ्रो देखने को मिलता है जब आप लोग इस मोटरसाइकिल को रात में या अंधेरे के टाइम पे चलाएंगे ऑन the highways and मतलब गांव वाला जो एरिया होता है मतलब उस जगह पे अगर चलाएंगे तो ये हेडलैम्प्स आपको एक बेटर विजिबिलिटी प्रोवाइड कर देगा फॉर श्योर। उसके साथ यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको इंडिकेटर्स मिलता है। Indicator also round shape design में यहाँ पे देखने को मिलता है। एंड उसके साथ ये जो इंडिकेटर्स यहाँ पे दिया गया है that is complete LED indicators यहाँ पे देखने को मिलता है। ऊपर में देखेंगे तो ऊपर में आपको ज़्यादा कुछ देखने को नहीं मिलता। This is your mirrors. Mirrors basically आपको राउंड शेप में मिलता है। एंड मिरर्स के ऊपर देखेंगे तो यहाँ पे भी आपको एक Harley Davidson की बैजिंग देखने को मिलता है as you can see. And साथ में जैसे आप लोग थोड़ा सा अंडरनीथ की तरफ देखेंगे तो अंडरनीथ में यहाँ पे आपको फेंडर मिलता है। फेंडर की बात करेंगे तो फेंडर आपको काफ़ी सॉलिड डिज़ाइन के साथ ये फेंडर आपको देखने को मिल जाएगा। This is your front tyre. Basically front tyre की बात करेंगे तो फ्रंट आपको MRF का टायर यहाँ पे देगा, MRF Zapper का टायर यहाँ पे देखने को मिलता है। 190 18 इंच का tubeless tyre with alloy wheel यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। सामने आपको डिस्क मिलता है एंड उसके साथ यहाँ पे आपको बाइब्रिक का ब्रेक देखने को मिलता है। अब उसके साथ यहाँ पे सस्पेंशन की बात करेंगे तो that is USD fork का सस्पेंशन इस मोटरसाइकिल के यहाँ पे मिलता है। और उसके साथ this is the overall front profile of this motorcycle, आप एक बार देख लीजिए। तो यही था पूरा front profile. Now let's go to the side profile of this motorcycle. तो साइड से जैसे आप लोग इस मोटरसाइकिल को देखेंगे तो साइड से भी इस मोटरसाइकिल को एक काफ़ी ज़्यादा कूल एंड एक स्टाइलिश डिज़ाइन देखने को मिल जाता है ऑन the side. तो यही था इस मोटरसाइकिल का साइड प्रोफाइल। साइड प्रोफाइल के एलिमेंट्स की तरफ देखेंगे तो यहाँ पे आपको सबसे पहले Harley Davidson की बैजिंग देखने को मिलता है। यहाँ पे आपको X440 का बैजिंग देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको थोड़ी बहुत ग्राफिक्स वगैरह यहाँ पे देखने को मिल जाता है फॉर श्योर। यहाँ पे फ्यूल टैंक की तरफ देखेंगे तो फ्यूल टैंक का डिज़ाइन में यहाँ पे आपको काफ़ी ज़्यादा मस्कुलर सा डिज़ाइन यहाँ पे आपको देखने को मिलता है फॉर श्योर। साथ में यहाँ पे आपको E20 का बैजिंग भी देखने को मिलता है। तो एज you all know कि ये मोटरसाइकिल इक्विप्ड है E20 OBD-2 से, मतलब जो 20% ऑफ इथेनॉल एंड 80% ऑफ petrol, ऐसा एक मिक्सड अप फ्यूल हमारे भारत देश पे बहुत जल्दी आएगा। एंड अगर वो फ्यूल आ गया तो ये मोटरसाइकिल उस फ्यूल पे चलने के लिए बिल्कुल कंपैटिबल है। फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात करें that is 13.5 litre, तो आपको 13.5 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। नेक्स्ट एस्पेक्ट की तरफ देखेंगे तो this is your seat, basically single seat यहाँ पे दिया गया है। तो यहाँ पे सबसे पहले अगर आप लोग सीटिंग कंफर्ट की तरफ देखेंगे तो कंफर्ट is very good, मुझे यहाँ पे कोई भी कंप्लेन नहीं है। एंड ये बेसिकली मतलब इस सेगमेंट के जो मोटरसाइकिल्स आती है ये सीट्स मुझे काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल लगा। सीट हाइट की बात करेंगे तो that is 805 mm and उसके साथ अगर आप लोग थोड़ा सा नीचे देखेंगे तो this is your engine basically. तो इंजन की बात करेंगे तो यहाँ पे आपको 440 cc का एक ऑयल कूल्ड इंजन यहाँ पे देखने को मिल जाता है सिंगल सिलेंडर के साथ। एंड इंजन के अगर आप लोग पावर एंड टॉर्क की बात करेंगे तो इस मोटरसाइकिल में आपको समहाउ 27 bhp का पावर देखने को मिलता है, if I am not wrong 27-28 bhp के पास आसपास इसका पावर देखने को मिलता है। And 38 newton metre torque at 4000 RPM के साथ यहाँ पे आपको पूरा देखने को मिल जाता है। Gearbox की बात करें तो that is 6 speed manual transmission यहाँ पे दिया गया। एंड उसके बाद यहाँ पे ग्राउंड क्लियरेंस की तरफ देखेंगे तो ग्राउंड क्लियरेंस भी आप लोग देख सकते हो, ग्राउंड क्लियरेंस भी काफ़ी अच्छा खासा ग्राउंड क्लियरेंस इस मोटरसाइकिल में देखने को मिलता है। Talking about the next aspect, तो यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको रबर डिज़ाइन में फुट पेग्स देखने को मिलता है। रबर की क्वालिटी ठीक है, थोड़ी और बेटर यहाँ पे किया जा सकता था। यहाँ पे रियर ब्रेक मिलता है। यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको पिलियन फुट रेस्ट मिलता है। Pillion foot rest also finished in rubber, but यहाँ पे भी क्वालिटी मुझे उतना ज़्यादा ठीक, मतलब थोड़ा सा और बेटर यहाँ पे किया जा सकता था। एंड साथ में this is your exhaust, basically exhaust का जो साउंड है मैं आपको वीडियो के एंड में सुनाऊंगा। एंड साथ में यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको रियर टायर मिलता है। रियर टायर की बात करेंगे तो रियर टायर भी आपको MRF Zapper का टायर यहाँ पे दिया गया है। यहाँ पे भी बात करेंगे तो यहाँ पे आपको 140 सेक्शन टायर मिलता है, 140 70 17 इंच का tubeless tyre with alloy wheel यहाँ पे देखने को मिलेगा। यहाँ पे पीछे भी आपको डिस्क मिलता है और उसके साथ when you see the rear suspension of this motorcycle तो रियर पे इसको ट्विन शॉक्स का सस्पेंशन देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पे यही था पूरा रियर एंड, मतलब रियर टायर के बारे में। एंड थोड़ा सा अगर आप लोग लेफ्ट साइड की तरफ जाएंगे तो यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको साड़ी गार्ड वगैरह ये सब कुछ देखने को मिलेगा। थोड़ा सा नीचे देखेंगे तो this your chain sprocket. Chain sprocket की बात करेंगे तो यहाँ पे आपको ओपन चेन स्प्रॉकेट मिलता है। अब यहाँ पे एक आपको डिसएडवांटेज है कि अगर आपका बाइक ज़्यादा रनिंग पे है, मतलब अगर आप लोग इस बाइक को लेकर डेली रनिंग करते हो तो आपको इस चेन को थोड़ा सा मेंटेन करके रखना पड़ेगा, because इस चेन में आपको धूल मिट्टी के लगने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। तो बाकी यही था एक एडवाइस, मतलब आपको थोड़ा सा मेंटेन आप ज़रूर करके रखना इस मोटरसाइकिल को, इस चेन को बेसिकली। एंड उसके साथ यहाँ पे अगर मैं बात करूँगा इस मोटरसाइकिल के रियर प्रोफाइल के बारे में, तो रियर पे भी देख सकते हो कि रियर प्रोफाइल भी काफ़ी ज़्यादा एक सुंदर सा डिज़ाइन के साथ यहाँ पे देखने को मिल जाता है फॉर श्योर। सबसे पहले यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको टेल लैम्प्स मिलता है, टेल लैम्प्स इन LED यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। उसके साथ यहाँ पे देखेंगे this is indicators, basically round shape में इसका डिज़ाइन मिलता है। यहाँ पे आपको Harley Davidson का एक बैजिंग दिया गया है एंड ये जो इंडिकेटर आप लोग देख रहे हो ये LED indicators है एंड साथ में यहाँ पे आपको काफ़ी ज़्यादा मजबूत सा इंडिकेटर यहाँ पे दिया गया है। यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको रिफ्लेक्टर मिलता है और उसके साथ यहाँ पे आपको नंबर प्लेट का सेक्शन देखने को मिलेगा। This your grab handle, basically grab handle का जो क्वालिटी है, क्वालिटी is quite nice, मुझे यहाँ पे कोई भी कंप्लेन नहीं है। एंड उसके साथ अगर आप लोग थोड़ा सा लेफ्ट साइड की तरफ देखेंगे तो यहाँ पे आपको दो और फुट पेग्स मिलता है। This is single stand, basically side stand cut off का सेंसर इस मोटरसाइकिल में मिलता है, <laughs> ऑब्वियसली मिलेगा, इतना प्रीमियम मोटरसाइकिल है। एंड उसके बाद अगर आप लोग हैंडल्स की तरफ देखेंगे तो हैंडल्स जो है, हैंडल्स देख सकते हो गाइस कि हैंडल्स आपको पूरा स्ट्रेट एंड हैंडल बार देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको कंट्रोल्स मिलता है। तो बेसिक कंट्रोल्स के बारे में सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ। तो ये आपका हॉर्न का स्विच, ये आपका टर्न इंडिकेटर स्विच एंड ये आपका low beam high beam and pass light का स्विच मिलता है। एंड यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर को एक्सेस करने का स्विच ये आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पे राइट साइड की तरफ देखेंगे तो राइट साइड में आपको किल स्विच और सेल्फ स्टार्ट दोनों अटैच एक बटन देखने को मिलता है। यहाँ पे आपको हैजल लाइट का स्विच देखने को मिलेगा एंड नीचे आपको SOS का एक बटन दिएगा। तो SOS का जो स्विच मिलता है गाइस यहाँ पे आपको ये काफ़ी ज़्यादा यूजफुल एंड एक सेफ्टी फीचर जो मैं मानता हूँ कि हर एक मोटरसाइकिल, हर एक स्कूटर, हर एक फोर व्हीलर में ये स्विच देना चाहिए, because ये काफ़ी ज़्यादा एक मतलब काम का चीज़ है। Let's talk about the instrument cluster. उससे पहले यहाँ पे चाबी को थोड़ा देख लेते हैं। चाबी की बात करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हो कि दोनों चाबी आपको ब्लैक कलर में देखने को मिलता है। की ठीक है, बेसिक के ऊपर आपको ये पूरा की देखने को मिलेगा। And now let's see the instrument cluster of this motorcycle. Instrument cluster का सबसे पहले जो स्टार्टिंग एनिमेशन है काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे आपको फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है, लेकिन यहाँ पे जो है ये जो स्क्रीन आपको मतलब इस जगह पर आपको डिजिटल देखने को मिलेगा, बाकी ये पूरा स्क्रीन के साथ ये नहीं है, सिर्फ आपको सिर्फ ये पार्ट, ये पूरा पार्ट आपको स्क्रीन पे मिलता है। तो देख लेते हैं क्या क्या यहाँ पे दिया गया है। यहाँ पे आपको टैकोमीटर मिलता है, दिस और स्पीडोमीटर, this और जो लाइव मतलब टाइम दिखाएगा। यहाँ पे देख सकते हो कि न्यूट्रल का इंडिकेशन मिलता है, यहाँ पे आपको ओडोमीटर मिलता है एंड इसको बेसिकली चेंज कर सकते हो आप लोग एक बटन के थ्रू। तो यहाँ पे जो बटन मिलता है, एक सेकेंड, देख सकते हो कि यहाँ पे आपको ट्रिप मीटर खुल गया है। यहाँ पे लेफ्ट साइड का जो मैं बटन है उससे ये एक्सेस कर रहा हूँ, तो ये दो ट्रिप मीटर मिलता है। यहाँ पे आपको RTMI देखने को मिलता है, साथ में आपको रेंज दिखाएगा और उसके साथ यहाँ पे आपको डेट दिखाएगा, सर्विस टाइम दिखाएगा, सर्विस ड्यू का जो इन्फॉर्मेशन है वो आपको देखने को मिलता है। बस यहाँ पे ये जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर यहाँ पे दिया गया है। सो यही था इसका पूरा इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। अभी हम लोग सुनेंगे इस मोटरसाइकिल का एग्जॉस्ट साउंड। तो एग्जॉस्ट साउंड सुनाने से पहले मैं आपको जो चीज़ हर एक वीडियो में बताता हूँ कि अगर आप लोग इसका एग्जॉस्ट साउंड पूरी तरीके से फील करना चाहता हो तो use your headphones for better experience. Ready, 3 2 1 go. So guys, this was my detailed review about the Harley Davidson X440. I hope आपको ये वीडियो पसंद आया और अगर आपने इस वीडियो को इतना तक देख लिया तो एक लाइक तो ज़रूर बनता है गाइस, because आपका एक लाइक हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो को शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ in WhatsApp, Facebook, Instagram and Twitter. Comments में हमें ज़रूर बताना कि आपको ये मोटरसाइकिल कैसा लगा और अगर आपको इस मोटरसाइकिल से रिलेटेड कुछ भी सवाल आपके मन में आ रहा हो तो वो भी हम नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। हम आपके सवालों का जवाब जल्द से जल्द देने की कोशिश करेंगे। और अगर आप लोग इस चैनल पे फर्स्ट टाइम आ रहे हो, if you not subscribe to this channel then do subscribe to this channel and press the bell icon, ताकि आपसे हमारा कोई भी नोटिफिकेशन मिस ना हो। So thank you, take care and drive safe. मिलते हैं कल फिर से एक नए वीडियो के साथ। I hope to see you in my next video. तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।